प्रमस्कार स्वागत है आपका बिहारी नियूज में मैं रतने सेन भारती अज हम बात करेंगे पंचाई चुनाब को लेकर पंचाई चुनाब का रास्ता अब साफ हो गया है कभी भी हो सकता है चुनाओ के तारिखों की घोष्णा जारी की जा सकती है आपको बता दें कि बिहार में पंचाई चुनाब सिंगल पोस्ट इवियम के माधियम से किया जाएगा इसके लिए राज निर्वाचन आयोग और भारत निर्वाचन आयोग के बिश सहमती कायम होने की बात कही है राज निर्वाचन आयोग के सचीव योगेंदर राम ने भारत निर्वाचन आयोग ने सिंगल पोस्ट इवियम की उपलवदता को लेकर सहमती देने का निर्न लिया है बैठक से लाट कर वे पूरी जनकारी राज निर्वाचन आयोग के समक्ष रखेंगे इसके बाद निर्वाचन आयोग पंचाय चुनाव में इवियम की आवसकता का आकलन करेगा राज में सिंगल पोस्ट इवियम की उपर अफ्ता दूसरे राज्यों से आवशकता कि अनुसार इवियम मांगे जाने सहित अन पहलूँ पर विचार कर अंतिम निर्न लिया जाएगा। समय किये जाने को लेकर असमर्थ जस्ताई बैठक में हैदराबाद के इलक्ट्रोनिक कॉर्पोरेशन आफ इंडिया लिम्टेट के प्रतनीदियों ने कहा कि करोना के कारण मल्टी पोस्ट इवियम की आपूर्टी किया जाना मुस्किल है क्यूंकि इसके कई पार्ट पूर्ज मज़त ली जाएगी बैठक में भारत निर्वाचन आयोग के इबियम से जुड़े तक्निकी अधिकारे इलेक्ट्रोनिक कॉर्पोरेशन आफ इंडिया के विज़े सामिल हुए थे बिहार में इस साल होने वाले पंचाय चुनाव के तारिकों की घोशना किसी भी समय किये ज गई है अब मातर चुनावी तितियों की घोशना होना बाकी है इधर त्रियस्तरिय पंचाय चुनाव को लेकर जिला प्रसासन द्वारा कोसांग का घठन पहले है किया गया है कोसांग द्वारा चुनाव की तैयारियां भी यूध अस्तर पर की जा रही है जिला पंचायद क समानने भूथों को भी नित कर लिया गया है चुनाव कार्ज में लगाए जाने वाले मद्दान कर्मियों के न्यूकति पत्र भीदे दिया गया है जिलास तर पर मास्टर ट्रेनरों की ट्रेनिंग भी दी जा चुकी है बिहार सरकार ने इस साल होने वाले पंचाइज चुनाव इवियम सकराने को कहा था लेकिन यह पूरा मामला राज निरवाचन आयोग और निरवाचन आयोग के बीच में फंस गया था जिसके बाद से पूरा मामला पटना हाई को कोट में पहुंच गया जबकि कोट ने कहा था कि आप दोनों मिलकर आमले को समाप्त कर लें ऐसे में आप राज निरवाचन आयोग में सहमती बन गई है ऐसे में आप देखना है कि चुनाव के तारिखों की घोशना कब होती है बिहार में और भी पंचाइज से जुड़ हु आप